आज हम बनाने वाले हैं देग स्टाइल mutton korma. शादियों में बनने वाला जो mutton korma होता है इसी तरीके से बनाया जाता है। तो चलिए हम इसे देख लेते हैं कि बनता कैसे है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आयशा, आप सभी का welcome है cooking with APS में। अगर हमारी Recipe आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले korma के लिए खुशबूदार मसाला बना लेते हैं। एक छोटा सा जावित्री, दो दालचीनी, एक इंच का टुकड़ा है और एक छोटा सा जायफल यानी मटर के दाने के बराबर, एक काली इलायची, तीन हरी इलायची, अगर छोटी हरी इलायची है तो चार ले लीजिए, लौंग है चार, यहाँ पर एक छोटी चम्मच काली मिर्च है और एक छोटी चम्मच शहजीरा। इसे बिल्कुल फाइन पीस लेंगे। तो इसे हमने पीस लिया है, देख सकते हैं। अब इसे दूसरी कटोरी में हम निकाल लेंगे और इसी जार में एक और मसाला पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया है एक बड़ा चम्मच खसखस और दो बड़ा चम्मच यहाँ पर तरबूज का बीज लिया है। आप चाहें तो इस पॉइंट पर काजू का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम इसमें काजू का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। और दो बड़ा चम्मच नारियल को ग्रेट करके ले लिया है। आप इसकी जगह पर नारियल का पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसे बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो हमने एक बर्तन में डेढ़ कप सरसों का तेल गरम कर लिया है। जब अच्छे से गरम हो जाए उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाती है। थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद फिर से आपको गैस का फ्लेम ऑन करना है। उसके बाद प्याज डाल देना है। प्याज जो हमने लिया है वो चार मीडियम साइज़ का बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, क्योंकि हमें कुरकुरी प्याज चाहिए, यानी जो प्याज आपको फ्राई करना है बिल्कुल क्रिस्पी होनी चाहिए। तो ज़्यादा तेल होता है तभी हमारा प्याज क्रिस्पी होता है। जैसे प्याज के ऊपर कलर आए वैसे आपको फ्लेम को लो कर देना है। उसके बाद आपको क्रिस्पी फ्राई करने के बाद एक बर्तन में निकाल लेना है। निकालने के बाद इसे चारों तरफ से हम फैला लेंगे। जैसे जैसे प्याज में हवा लगती है वैसे वैसे ये क्रिस्पी हो जाती है। तो इसी तरीके से प्याज को फैलाकर आपको साइड में रख देना है। प्याज तलने के लिए हमने ज़्यादा तेल का इस्तेमाल किया है, तो हम बाकी तेल निकाल देंगे और इसमें तकरीबन आधा कप रहने देंगे, क्योंकि mutton है, mutton में फ़ैट भी ज़्यादा होता है। एक किलो mutton हमने लिया है। इसे अच्छे से धुलने के बाद पानी निकाल लेना है। इसी के साथ साथ हमने तीन बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। एक कप दही ऐड किया है, ये गाढ़ा है। कुछ खड़े गरम मसाले शामिल करेंगे, जैसे दो तेज़पत्ते, पाँच हरी इलायची, पाँच लौंग और दस से बारह काली मिर्चें। अब जो हमने नारियल, खसखस और चार मगज़ का पेस्ट बनाया था वो इस पॉइंट पर डाल देना है। अब इसमें सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं, जैसे एक छोटी चम्मच हल्दी, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया दो बड़ा चम्मच और नमक पसंद के मुताबिक। korma में देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर होता है। यहाँ पर हमने दो बड़ा चम्मच डाल दिया है। बावर्ची लोग जो शादियों में korma को तैयार करते हैं वो देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। तो यहाँ पर हमने अभी फ्लेम को ऑन नहीं किया है, फ्लेम ऑफ है। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद आप चाहें तो इसे एक घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ सकते हैं, लेकिन हम इसे हाथों हाथ बनाने वाले हैं। इसे हम भगोने में बना रहे हैं, लेकिन आप चाहें तो इसे आप कुकर में भी बना सकते हैं। अगर आप इसे कुकर में बना रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि इसे ज़्यादा गलाना नहीं होता है। सेवेंटी परसेंट आपको गलाना है, क्योंकि बाद में जब हम कोरमे को भूनते हैं तो ये अच्छे से गल जाता है। मिक्स हो गया है, इसे ढक देते हैं। फ्लेम को इस पॉइंट पर ऑन कर देंगे। पंद्रह मिनट हो चुका है, इसका ढक्कन हटाकर चेक कर लेंगे। क्योंकि हम इसे भगोने में बना रहे हैं तो बीच-बीच में चलाना भी होता है। इससे काफ़ी पानी रिलीज़ हो गया है। तो हम क्या करेंगे, फ्लेम को यहाँ पर हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पर थोड़ा सा पानी को हम सुखा लेंगे। उसके बाद फिर से हम ढक देंगे और धीमी आंच पर ढक कर गोश्त गलने तक पकने देंगे। korma बनाने का असल तरीका यही होता है कि हम भगोने में बनाते हैं और धीमी धीमी आंच पर जब पकता है तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। आप देख सकते हैं कि मसाले कितना दानेदार तैयार हुए हैं। अभी इसमें और भी चीज़ें डालना बाकी है। तो इस पॉइंट पर हमने पानी डाल दिया है। पानी बहुत ज़्यादा डालना नहीं है क्योंकि कोरमे का जो ग्रेवी होता है बहुत ज़्यादा पतला नहीं होता है। अब जो हमने प्याज को निकाल के रखा है उसे हम मसल लेंगे अच्छे तरीके से। प्याज अगर क्रिस्पी तैयार होती है तो बहुत आसानी से मैश हो जाता है। आप देख सकते हैं कितना आसानी से हो रहा है। और अगर सॉफ्ट हो जाता है तो बहुत मुश्किल होती है। अगर आपसे इतना ज़्यादा क्रश ना हो पाए तो आप इसमें थोड़ा सा नमक डालकर भी क्रश कर सकते हैं। तो अब इसे हम कोरमे में डाल देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे वो खुशबूदार मसाला जो हमने पीस के रखा है। अब इस पॉइंट पर अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं कि ग्रेवी थोड़ी ठीक हो गई है। ग्रेवी पतला नहीं रखना है। तो अब इसे ढक कर लो फ्लेम पे 15 से 20 मिनट के लिए और हम पका लेंगे। तो ये देखिए 15 से 20 मिनट के लिए हमने पका लिया है और आप देख सकते हैं कि इसका जो टेक्सचर है कितना ज़बरदस्त तैयार हुआ है और आप ग्रेवी भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा दानेदार तैयार हुआ है। इस तरीके से आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी लगेगा कि बिल्कुल देग वाला korma खा रहे हैं जैसे हम शादियों में खाते हैं। ये देखिए कितना ज़बरदस्त तैयार हुआ है। तो अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देग स्टाइल mutton korma बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।